नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CSE एजुकेशन में। और आज है उनतीस अगस्त। उनतीस अगस्त के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। इस हफ्ते का जो हम वीडियो बनाएंगे, जो हम हफ्ते भर का निचोड़ वाला जो बनाते हैं, अब उसके अंदर हम दो स्लाइड का बिहार का भी Current affairs जोड़ने वाले हैं इस हफ्ते से, जो वीकली बेसिस रहेगा। और कई लोगों का मुझे रिक्वेस्ट आता रहता है कि बिहार का भी Current affairs बताएं, क्योंकि हमारे व्यूअर्स बिहार से बहुत हैं और बिहार की एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी करते हैं, तो उन्हें ये लगता है कि वो भी आना चाहिए। तो हम दो स्लाइड्स का अब बिहार का भी Current affairs हर हफ्ते वीकली इसमें डालेंगे और वो अंत में रहेगा। जो नॉर्मल हम लोग वीडियो बनाते हैं, जो हफ्ते में हमने पढ़ा है वो रहेगा। उसके बाद अंत में आपको दो स्लाइड में हम बिहार का भी बताएंगे। जिनको बिहार वाला Current affairs पढ़ना हो तो वो लास्ट में भी रुक सकते हैं, वाला वीडियो पूरा देख सकते हैं। और चलिए आज का फिर शुरू करते हैं हम। आ, कल का जो हमने क्वेश्चन पूछा था उसमें सही आंसर था आ, वो देश जो सह अध्यक्षता करी थी जिसने भारत के साथ, और ये समिति जो हुई थी राष्ट्रीय समन्वय समिति, आ, उसका नाम है उज्बेकिस्तान। सभी ने सही आंसर दिया था। आज का पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एनसीसी प्रशिक्षण के लिए निम्न में से किस ऐप को जारी किया है? ऑप्शन है DGNCC app, India code finder app, Bhetak app और मैप माई इंडिया ऐप। सही आंसर है DGNCC app. यह ऐप राजनाथ सिंह जो हमारे रक्षा मंत्री, उन्होंने एनसीसी प्रशिक्षण के लिए जारी किया है। और इसका उद्देश्य जो है, ये मोबाइल ऐप है और इसका उद्देश्य है जो एनसीसी कैडेट्स हैं उनको पाठ्यक्रम और प्रशिक्षण वीडियो और अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न सहित सभी प्रशिक्षण सामग्री प्रदान करना। और यह ऐप एनसीसी कैडेटों के देशव्यापी ऑनलाइन प्रशिक्षण आयोजित करने में सहायता करेगा। दूसरा क्वेश्चन है, टिकटॉक कंपनी के किस सीईओ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? ऑप्शन है राहुल सचदेवा, केविन मेयर, बिन्नी बंसल और अबिद अली नीमचवाला। सही आंसर है केविन मेयर, इसके सीईओ थे, उन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया है। आपको पता होगा भारत में भी बैन हो गया था अभी टिकटॉक, और अमेरिका में भी यही संकट टिकटॉक के सामने है। और अमेरिका ने टिकटॉक को सुरक्षा के से खतरा बताया है, जैसे इंडिया ने बताया था। और इसे अब जो मेयर यहाँ के जो वो मेयर नाम के जो इनके सीईओ थे केविन मेयर, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तीसरा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार तीनों सेनाओं को मजबूती प्रदान करने के लिए किस जगह एयर डिफेंस कमांड की स्थापना कर रह सकता है? ऑप्शन है पटना, रांची, लखनऊ और प्रयागराज।
सही आंसर है प्रयागराज। एलएसी और एलओसी पर जारी तनाव के बीच सरकार तीनों सेनाओं को लगातार तेज़ी से मजबूत करने में लगी हुई है और अभी सैन्य मामलों के विभाग ने सशस्त्र बलों के पुनर्गठन की प्रक्रिया तेज कर दी है। इसी के तहत अक्टूबर के दूसरे सप्ताह के दौरान प्रयागराज में भारतीय वायुसेना के तरह के तरह नई एयर डिफेंस कमांड की स्थापना हो सकती है और इस एयर डिफेंस कमांड का गठन भारतीय वायुसेना की मध्य कमान मुख्यालय के साथ किया जाना है। इसमें आगरा और ग्वालियर और बरेली एयरबेस भी आते हैं। और इस कमांड का उद्देश्य है तीन तीन सेवाओं के संसाधनों को एक कमांड के साथ संयोजित करना है, इसे सक्रिय कर देश की वायु क्षेत्र को सुरक्षित करना। चौथा क्वेश्चन है, बांग्लादेश ने किस देश की एक कंपनी द्वारा निर्मित कोविड नाइन्टीन के संभावित टीके के मनुष्य पर अंतिम स्तर के परीक्षण को हाल ही में मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है चीन, जापान, नेपाल और पाकिस्तान। सही आंसर है चाइना। बांग्लादेश ने चीन की एक कंपनी द्वारा निर्मित कोविड नाइन्टीन के संभावित टीके की के मनुष्य पर अंतिम स्तर के परीक्षण को हाल ही में मंजूरी दे दी है। और चीन की जो कंपनी का नाम है वो है सिनोवाक बायोटेक लिमिटेड। इसके द्वारा यह टीका विकसित किया गया है और इसे अभी जो वहाँ के स्वास्थ्य मंत्री हैं जाहिद मलिक ने दुनिया के सबसे प्रभावशाली टीकों में शुमार बताया है। पांचवा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने क्षेत्रीय संपर्क योजना यानी उड़ान स्कीम के एक स्कीम है उड़ान उड़ान स्कीम के चौथे चरण में कितने हवाई मार्गों के आवंटन को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है 85, 95, 78 और 65। सही आंसर है 78। केंद्र सरकार ने क्षेत्रीय संपर्क योजना उड़े देश का आम नागरिक उड़ान नाम की यह योजना है, जिसमें चौथे दौर के तहत अठहत्तर नए अतिरिक्त मार्गों को अनुमति दे दी है और इन मार्गों को अनुमति देकर उत्तर पूर्वी जो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया है और जो पहाड़ी इलाके हैं और द्वीप इलाके, वहाँ पे कनेक्टिविटी बढ़ाने पर फोकस किया गया है। और इसका मुख्य लक्ष्य जो है वो दूर दराज के और क्षेत्रीय इलाकों तक संपर्क बेहतर बनाना और हवाई यात्रा को किफ़ायती बनाना है। आपको ये बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में एक शुरू की गई केंद्र की राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन नीति की ये प्रमुख घटक है और जिसे 2016 में लॉन्च किया गया था जून में। छठा क्वेश्चन है, 200 अरब डॉलर की संपत्ति वाले विश्व के पहले व्यक्ति निम्न में से कौन बन गए हैं? ऑप्शन है Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg और बिन्नी बसल बंसल। सही आंसर है जेफ बेजोस। इनकी 200 अरब की डॉलर की संपत्ति हो गई पृथ्वी पर, सबसे ज़्यादा धरती पर। और कोरोना वायरस के कारण जो भी टेक्नोलॉजिकल कंपनियों की संपत्ति में जमकर इजाफा हुआ है, जिसका इन्हें फ़ायदा हुआ है और दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए ये। और 26 अगस्त को इनके जो अमेज़ॉन के संस्थापक हैं, आपको सबको पता होगा, और सीईओ भी हैं, और इनकी संपत्ति लगभग 204 अरब डॉलर हो गई थी।
और उनकी जो संपत्ति है वो सेकंड नंबर पे जो बिल गेट्स हैं उनसे 90 अरब डॉलर ज़्यादा है। सोचिए कितना डिफरेंस है सेकंड और नंबर वन में। बिल गेट्स की 116 अरब डॉलर है। सातवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने एस के भगत को हटाकर निम्न में से किसे नया गृह सचिव नियुक्त किया है? ऑप्शन है तरुण गाबा, राजेंद्र कुमार तिवारी, विजय पिपलानी और मनोज कुमार सिंह सिंह। सही आंसर है तरुण गाबा। उत्तर प्रदेश सरकार ने एस के भगत को हटाकर तरुण गाबा को नया गृह सचिव नियुक्त किया है। इससे पहले तरुण गाबा आईजी विजिलेंस थे, उनकी जगह पर एस के भगत को भेजा गया है। 2001 बैच के आईपीएस अफसर हैं तरुण गाबा और केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से यूपी कैडर में वापस आए हैं। तरुण गाबा सीबीआई में भी तैनात थे और आईपीएस राकेश थाना के केस के इंचार्ज थे। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने स्मारकों के प्रबंधन में सुधार हेतु भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के कितने नए प्रशासनिक सर्कल की स्थापना की घोषणा की? ऑप्शन है दस, सात, चार और तीन। सही आंसर है सात सर्कल बनाए हैं अभी इस निर्णय में। और इसका मुख्य उद्देश्य जो था वो पुरातात्विक जो हेरिटेज स्मारक हैं उनके संरक्षण और पंजीकरण की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाना है। और ये नए सर्कल जो हैं वो जबलपुर मध्य प्रदेश, त्रिची तमिलनाडु, झांसी एवं मेरठ उत्तर प्रदेश, हम्पी में हम्पी कर्नाटका में और रायगंज पश्चिम बंगाल और राजकोट गुजरात में बनाए गए हैं। नवा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास के लिए निम्न में से किस हेल्पलाइन सेवा का शुरुआत की है? इसकी जानकारी सभी के लिए होना जान जरूरी है। आज के समय में बहुत लोग मानसिक उससे गुजर रहे हैं, पैनिक से, कोविड नाइन्टीन के कारण। और ऑप्शन है मदद, कल्याण, किरण और हमसफ़र। सही आंसर है किरण नाम से एक हेल्पलाइन शुरू की गई है और केंद्र सरकार ने यह मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास के लिए किरण हेल्पलाइन शुरू सेवा शुरू की है और यह एक फ्री हेल्पलाइन है जिसे केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है और इस हेल्पलाइन का नंबर ये है one eight double zero five nine nine zero double zero one nine. और मानसिक स्वास्थ्य पुनर्सुधार संबंधी सेवाएं उपलब्ध कराने के साथ ही हेल्पलाइन का उद्देश्य तनाव, चिंता, depression, panic attack, post post traumatic stress order, ये सारी जो जो मानसिक स्थिति से गुजरता है इंसान, इन सब की आपातकालीन सेवाओं के लिए ये उपलब्ध कराना है, ही इसका उद्देश्य है इस हेल्पलाइन का। दसवां क्वेश्चन है, असम सरकार ने ड्यूटी पर कोविड नाइन्टीन से मौत होने वाले होने पर पत्रकारों, होमगार्ड्स और अन्य अस्थायी कर्मचारियों के लिए कितने लाख रुपए के बीमा कवर को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है चालीस लाख रुपए, तीस लाख रुपए, बीस लाख रुपए और पचास लाख रुपए। इसका सही आंसर आप मुझे रोज़ की तरह बताइएगा।
और आप याद रखिएगा, इस हफ्ते का जो लास्ट वीडियो मैं बनाऊंगा, जो मैं हफ्ते भर का जो निचोड़ बताता हूं आपको, उसमें मैं आपको बिहार का भी एक दो स्लाइड का एक, एक पंक्ति वाला वीडियो, अ, उसमें जोड़ूंगा और आप उसको द-, देखिएगा, क्योंकि कई लोग बिहार के Current Affairs के लिए हमें बोलते रहते हैं और ज़्यादातर व्यूअर्स बिहार की परीक्षा की ही तैयारी कर रहे हैं, इसलिए ये डिमांड ज़्यादा आती है। पहले हम नॉर्मल जो हमने पढ़ा है हफ्ते भर का वो रखेंगे और फिर लास्ट में, अ, दो, अ, मतलब उसमें लगभग बीस से क्वेश्चन हम रखेंगे और आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिहार से रिलेटेड वो रखेंगे। तो आप, अ, इस वा-, इस हफ्ते का इंतज़ार करें, हम संडे को वो लेकर आएंगे। चलिए अब हम आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।